नमस्कार दोस्तों, हिस्ट्री के क्रैश कोर्स के अंतर्गत हमने मुगल काल का पतन देख लिया था। अब आगे हम उसको बढ़ा रहे हैं। आधुनिक भारत के अंतर्गत जो हमको अगला टॉपिक देखना है वो यूरोपीय कंपनियों का आगमन देखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, छोटी से छोटी परीक्षा हो या कोई भी बड़ी परीक्षा हो, यहाँ से प्रश्न पूछ ही लिए जाते हैं। इनमें से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, जो कि कठिन प्रश्न होते हैं या जिनको बार बार पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है जिनकी, उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और मैंने पहले डिटेल में डिस्कस करना स्टार्ट किया था, लेकिन उसमें ये हो रहा था ना कि थोड़ा टाइम ज़्यादा लग रहा था और जब EXAM नज़दीक आता है तो प्रेशर होता है कि जल्दी रिवीजन हो जाए, और ठीक भी है, होना भी चाहिए ऐसा। तो यहाँ पर मैंने ये प्लान किया है कि अब जल्दी जल्दी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर जो भी इंपॉर्टेंट है उसको रिवाइज़ करा दिया जाए पीसीएस के पहले या जो EXAM आपको नज़दीक में देना है। शॉर्ट रिवीजन जल्दी से हो जाए, उसके बाद में डिटेल में जब आगे हमको टाइम मिलेगा तो हम लोग पढ़ लेंगे। और अगर इसी में आपका सिलेक्शन हो जाता है तब तो बहुत अच्छी बात है। मैं om pandey, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन। यूरोपीय कंपनियों का जो भारत में आगमन हुआ उसमें सबसे पहले महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि सबसे पहले कौन आया और कौन सबसे पहले यहाँ से गया, उनके आने का क्रम क्या था, किसने कब कंपनी स्थापित की, कौन सा यात्री कब आया, किस यात्री ने क्या खोजा, किस सन में खोजा, ये सारे प्रश्न इसमें बनते हैं। भारत में अगर आने का क्रम आपसे पूछा जाए कि भारत में जो भी यूरोपीय लोग आए उनके आने का क्रम क्या था, तो सबसे पहले आप याद रखिए कि पुर्तगालीज आए थे, पुर्तगीज आए थे, जिनको पुर्तगाली कहते हैं, और पुर्तगाली के बाद में आए थे डच, है ना। डच के बाद में अंग्रेज़, अंग्रेज़ के बाद में डेन, और डेन के बाद में फ्रांसीसी। हो सकता है डेन आप लोग ना जानते हो, लेकिन ये आए थे। अगर क्रम पूछा जाएगा तो ये इंपॉर्टेंट है। वैसे आप याद रखिए पीडीएफ तो बिल्कुल ऐसे याद ही रखिए, पीडीएफ यानी कि इसमें पुर्तगाली, डच और ये फ्रांसीसी तो ऐसे ही याद रहेगा। अब इसमें बीच में एक अंग्रेज आप लगा दीजिए पीडीएएफ, ठीक है ना। अब इसमें भी अगर आपको डेन भी याद रखना है तो पीडीएडीएफ हो जाएगा। ऐसे फार्मूला बना के याद रखिए। पीडीएफ याद रखिए, पीडीएएफ में अंग्रेज भी आ जा रहा है, यानी कि अंग्रेज तीसरे नंबर पे आने वाले थे, जो लोग थे वो तीसरे नंबर पे थे, और उसके बाद में अंग्रेज़ों के बाद में डेन आए थे और फिर लास्ट में फ्रांसीसी। सबसे पहले आए पुर्तग-, पुर्तगीज जो सबसे बाद में गए, और सबसे लास्ट में आए फ्रांसीसी जो सबसे पहले गए। इस तरह से मतलब ये पुर्तगीज सबसे पहले ये वाले नहीं गए, लेकिन ये जो सबसे बाद में आए, शुरू में आए, वो सबसे लास्ट में गए। कौन? ये पुर्तगीज, पुर्तगाली जो थे। अब इनके जो कंपनी स्थापित करने का जो क्रम था उनको हम अगर देख लें तो पुर्तगालियों ने सबसे पहले कंपनी स्थापित की चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, अंग्रेजों ने सोलह सौ में, उसके बाद में डच, डेन, फ्रांसीसी। यहाँ पे क्रम थोड़ा सा बदल जाता है, यानी कि कंपनी के मामले में अगर हम देखें तो पुर्तगीज के बाद में अंग्रेज आ जाते हैं सोलह सौ में, डच सोलह सौ दो में स्थापित करते हैं अपनी कंपनी। पुर्तगीज की जो कंपनी थी उसका नाम था एस्तादो दा इंडिया, ठीक है ना। और जो अंग्रेजों की कंपनी थी, अंग्रेजों की कंपनी जो, जो थी उसका नाम भी आपको जानना चाहिए, the government and company of merchant of trading into the East Indies, इस कंपनी का ऐसे नाम था। और ऐसे Dane East India company Dane वालों की थी।
तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी चाहिए। उसके बाद में अगर हम देखें तो ये कौन सा यात्री किस चीज़ की खोज किया, किस देश की, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो वास्को डी गामा ने, ये पुर्तगाली यात्री था, चौदह सौ अट्ठानबे में ये भारत आया था, भारत की खोज माना जाता है इसने की थी। और कोलंबस स्पेन यात्री था, इसने अमेरिका को खोजा था। याद रखना है कि कौन कौन सा यात्री था, किस देश से रिलेटेड था। कैप्टन कुक ये ब्रिटेन का था, इसने ऑस्ट्रेलिया खोजा था। तस्मान ये हॉलैंड का निवासी था और तस्मानिया और न्यूजीलैंड को इसने खोजा था। सुमिलित करने में प्रश्न पूछा जाता है, प्रश्न कैसे आएगा, एक तरफ आपको दे दिया जाएगा कौन यात्री और ये किसने क्या खोजा, ठीक है ना। और कभी-कभी ये भी दे दिया जाता है कि कहाँ का रहने वाला था, तो दो ही से बनाया जाएगा, चाहे इसको इसको रिलेट कर दिया जाए, चाहे इसको इसको रिलेट करके प्रश्न बना दिया जाए। रिवाइज करते चलिए अच्छे से। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय कौन था, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय कौन था, तो पुर्तगाली उपनिवेश का अगर आपसे प्रथम वायसराय पूछा जाएगा तो आप क्या टिक करेंगे, इसको आप टिक करेंगे अल्मीडा, फ्रांसिस्को दी अल्मीडा। यहाँ पे अल्बुकर्क मत मारिएगा, उसके बाद में अल्बुकर्क आया। पुर्तगाली शक्ति का अगर वास्तविक संस्थापक पूछा जाए तो वास्तविक संस्थापक तो अल्बुकर्क था, लेकिन पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय आपसे पूछा जाए तो ये अल्मीडा था। ये दोनों याद रखिएगा, इसका क्रम भी इंपॉर्टेंट है कि पहले अल्मीडा आया उसके बाद में अल्बुकर्क आया। अब पुर्तगालियों के जो प्रथम दुर्ग था वो कहाँ निर्मित हुआ था, तो पुर्तगालियों का जो प्रथम दुर्ग था वो कहाँ निर्मित हुआ था, कोचीन में निर्मित हुआ था, है ना। अब ऐसे ही जो प्रश्न हैं उसमें एक प्रश्न और मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वास्तविक संस्थापक आपने देख लिया और आपने देख लिया कि प्रथम वायसराय कौन था, आपने देख लिया कि पुर्तगालियों का प्रथम दुर्ग कहाँ स्थापित हुआ था। ये सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है ना, पुर्तगालियों का। और भारत में प्रथम यूरोपीय दुर्ग भी ये था, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पुर्तगालियों ने जो ये प्रथम दुर्ग स्थापित किया कोचीन में, ये प्रथम दुर्ग था किसी भी यूरोपीय का भारत में, ठीक है ना। और ये अल्फांसो द अल्बुकर्क ने इसका निर्माण करवाया था और ये उस समय वायसराय नहीं हुआ करता था, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला हमको जो देखना है वो है हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डा किसने बनाया था। तो इस प्रश्न का उत्तर भी है पुर्तगालियों ने ही बनाया था हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट का अड्डा। तो ये हुगली पश्चिम बंगाल में है ही है, आपको पता ही होगा। कलकत्ता का संस्थापक आपसे पूछा जाता है, कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो कलकत्ता का संस्थापक जो था वो था जॉब चार्नॉक। जॉब चार्नॉक कलकत्ता का संस्थापक था, ये आपको ध्यान में रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, बहुत बार बहुत सारी परीक्षाओं में पूछा गया है। तो ये ऐसा एक और प्रश्न अगर इसको घुमा के पूछा जाएगा, जो अभी दुर्ग वाली बात हम कर रहे थे, तो पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति आपसे पूछा जाएगा तो भी आप पुर्तगाली ही टिक करेंगे। अगला इसमें प्रश्न जो पूछा जा सकता है, वो पूछा जाता भी है, भारत के साथ व्यापार के लिए संयुक्त पूंजी कंपनी सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? तो अब हम आ जाएं डचों पे। संयुक्त पूंजी कंपनी जब भी पूछी जाएगी तो इसको आप डच टिक कीजिएगा। ये पुर्तगालीज ने नहीं की थी, पुर्तगालीज के बाद आए थे डच। पीडीएफ का क्रम आप याद रखिए, पीडीएडीएफ, तो उसमें सेकंड पे कौन आ रहे हैं? डच। तो डचों ने संयुक्त पूंजी कंपनी सर्वप्रथम प्रारंभ की थी। ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम फैक्ट्री कहाँ लगी थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम फैक्ट्री सूरत में लगी थी। सूरत कहाँ है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं प्रश्न पूछूंगा, अब जो लोग बुरा मानते हैं वो माने। प्रश्न पूछने से होता है आप लोगों का हाथ पांव थोड़ा चलता है, थोड़ा दिमाग भी चलता है, और सिंपल प्रश्न ये होते हैं, लेकिन कभी-कभी ये बड़े नुकसानदायक हो जाते हैं अगर आपको ध्यान में नहीं आता है। कोच्चि में फोर्ट विलियम का निर्माण किसने कराया था? तो डचों ने पुर्तगालियों को पराजित किया और उसी के अवसर पर ये फोर्ट विलियम का निर्माण इन्होंने कराया था। फोर्ट विलियम का निर्माण कोच्चि में डचों ने कराया था और पुर्तगालियों को इन्होंने पराजित किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय कौन था भारत में शासक, नवाब कौन था? तो ये अकबर हुआ करता था। ईस्ट इंडिया कंपनी का जब गठन हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय कौन था? ये अकबर हुआ करता था, ठीक है ना। और ये एक, एक प्रश्न आपको पता होगा ये कि ऐसे एक कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी ब्रिटिश कंपनी थी जिसको व्यापार करने का पहला अधिकार प्राप्त हुआ था, एक ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है। तो ये प्रश्न है लेवेंट कंपनी थी। लेवेंट कंपनी को, ये ऐसी ब्रिटिश कंपनी थी जिसे भारत में व्यापार करने का अधिकार पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में प्रदान किया गया था, ठीक है ना। तो ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगला है पुर्तगालियों को स्वाल्वी, स्वाली में किसने हराया था? तो पुर्तगालियों को स्वाली में थॉमस वेस्ट ने हराया था। ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने मुंबई लिया तो किससे लिया था? ये पुर्तगालियों से लिया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुंबई जो लिया था वो किससे लिया था? वो पुर्तगालियों से लिया था। सोलह सौ इकसठ में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह हुआ पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से, और जब कैथरीन से विवाह हुआ तो चार्ल्स को मुंबई उपहार के रूप में प्राप्त हुआ था। ये आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो ध्यान रखिए कि पुर्तगालियों से इसको प्राप्त हुआ था। चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से हुआ, तो कैथरीन जो थी वो पुर्तगाल की थी, तो इनको चार्ल्स द्वितीय को उपहार के रूप में मुंबई या बम्बई जब उसको कहते थे तो वो प्राप्त हो गया, ठीक है ना। बाद में सो, इसको दस पाउंड वार्षिक किराए पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को उन्होंने दे दिया था, तो ऐसे ये प्राप्त हुआ था। अगला है सर जॉन चाइल्ड को भारत से निकाला तो ये अंग्रेज गवर्नर थे जॉन चाइल्ड, और औरंगजेब ने समझा ये बच्चे हैं अभी, ऐसे याद रखिए, औरंगजेब ने इनको भारत से निकाल दिया था। फ्रांसीसियों का अगर आपसे पूछा जाए प्रथम कारखाना कहाँ लगा, तो सूरत में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। फ्रांसीसियों का प्रथम कारखाना कहाँ लगा, तो ये सूरत में लगा था। फ्रांसीसियों ने सबसे पहला कारखाना सूरत में लगाया था। लुई चौदहवां के मंत्री काल्वर्ट के द्वारा सोलह सौ चौंसठ में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई, ठीक है ना। कंपनी देश इंडेस ओरिएंटेस इसको कहा जाता था, और इसने सबसे पहले जो अपना कारखाना लगाया था भारत में वो सूरत में लगाया था, ठीक है ना। बंगाल का चिंसुरा कारखाना किसके द्वारा स्थापित किया गया था, तो चिंसुरा कारखाना बंगाल में है, एक प्रश्न ये यहाँ से बनता है, और किसके द्वारा हुआ था, तो ये डचों के द्वारा हुआ था। ब्रिटिश काल में सर्वोत्तम सोरा व अफीम का क्षेत्र अगर आपसे पूछा जाए, ये बीपीएससी में पूछा गया प्रश्न, ये बिहार था। बिहार में अगर ये आपसे पूछा जाए सोरा अफीम का क्षेत्र कौन सा था, तो आप बिहार टिक करेंगे, ठीक है ना। और बिहार के अंदर कौन सा क्षेत्र था फिलहाल मुझे ये नहीं पता है, और आप लोगों को पता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जिन लोगों को बीपीएससी देना होगा उनको ये जानना चाहिए। भारत में तंबाकू और मिर्च की खेती का श्रेय किसको जाता है, कौन लेके आया, तो तंबाकू और मिर्च की खेती का ये पुर्तगालियों को जाता है श्रेय, ये दोनों खेती वही लेके आए थे। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ऐसे ही एक प्रश्न जो मैंने आपसे बताया था कि यूरोपियों में से कौन सा था जो ये जैसे डच दे दिया जाए, इंग्लिश दे दिया जाए, यानी अंग्रेज, पुर्तगाली और फ्रांसीसी, जो स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए, ठीक है ना। तो आप टिक क्या करेंगे, ऐसे मैं प्रश्न पूछ रहा हूं आपसे, सबसे अंत में कौन आया? स्वतंत्रता पूर्व की बात देखिए कर रहा है, अगर ऐसा प्रश्न आपसे दिया जाए तो स्वतंत्रता पूर्व का यानी कि जो अब अभी भी विदेशी कंपनियां हमसे व्यापार करती हैं, हमारे देश की कंपनियों के साथ उनका टाई अप है। चाइना के देखिए कितना माल हमारे यहाँ बिकता है, साथ में अन्य कंपनियां हैं, यूरोपियन कंपनियां हैं, अमेरिकन कंपनियां हैं। लेकिन अगर स्वतंत्रता पूर्व आपसे पूछा जाएगा, नहीं वही प्रश्न पूछा जा रहा है, तो आप क्या कहेंगे, फ्रांसीसी ही सबसे अंत में आए, ठीक है ना। तो ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। जैसे ये प्रश्न है कि तंबाकू और मिर्च की खेती पुर्तगालियों के द्वारा है। ऐसे कभी-कभी ये पूछा जाता है प्रश्न कि अंग्रेजों की कौन सी देन थी निम्नलिखित में से, ऐसा एक प्रश्न यूपीएससी में भी पूछा गया, तो उसमें दे देता है कि तंबाकू लाल मिर्च की खेती, तो ये पुर्तगालियों की, अंग्रेजों की देन नहीं है। ऐसे चलती फिरती तोपों का प्रयोग, तो ये अंग्रेजों की देन नहीं है। चलती फिरती जो तोप हैं, इनका प्रचलन मुगल काल में ही हो गया था हमारे यहाँ। और मृदा के स्वरूप तथा उपज के गुणों के आधार पर एक प्रश्न पूछा गया था, भूमि राजस्व का मूल्यांकन, तो भूमि राजस्व का मूल्यांकन भी हमारे यहाँ शेरशाह सूरी और अकबर के समय से ही होने लगा था, ये अंग्रेजों के द्वारा नहीं हुआ था। ये हमने एक आगमन पे जो भी प्रश्न बनने वाले थे, इंपॉर्टेंट थे, उसको देख लिया है। अब हम देख लें ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब, नवाबों के बारे में हम जरा सा देख लें। प्लासी का युद्ध इसी के अंतर्गत हम देख लेंगे, आगे उसमें क्या डेवलपमेंट हुआ वो पूरा हम देख ले रहे हैं। सत्रह सौ सत्तावन की बात है जब प्लासी का युद्ध हुआ। कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन, सेवनटीन फिफ्टी सेवन में। रॉबर्ट क्लाइव अंग्रेजों की तरफ से व सिराजुद्दौला ये नवाब था, इनके बीच में ये युद्ध हुआ। सिराजुद्दौला इसमें हारा, अंग्रेज इसमें जीते, यानी रॉबर्ट क्लाइव की जीत हुई। भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व यहीं से प्रारंभ हो गया। अभी काबिज नहीं हो पाए, अभी निर्णायक ही नहीं हो पाया था, वो तो आगे चल के बक्सर के युद्ध में होगा, लेकिन यहीं से प्रारंभ हुआ। प्रारंभ हम यहाँ से कह सकते हैं। इसीलिए रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा गया कि उसने देखिए क्या किया, ब्रिटिश प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास किया और वो शुरुआत हो चुकी थी। अगला इसमें एक प्रश्न पूछा जाता है कि मुर्शिदाबाद से राजधानी मुंगेर स्थापित किसने किया था, तो ये मीर कासिम ने किया था। देखिए एम एम एम, मुर्शिदाबाद से मुंगेर किसने, मीर कासिम ने, ऐसे इसको याद कर लीजिए, ट्रिपल एम ऐसे याद रखेंगे। फिर आता है बक्सर का युद्ध जो सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। जब ये युद्ध हुआ तो अंग्रेजों द्वारा बंगाल के नवाब मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला व मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच में ये युद्ध लड़ा जाता है। और इसमें ये जो डेवलपमेंट आगे इसका था, इसकी सम्मिलित सेना ने अंग्रेजों द्वारा, को अंग्रेजों द्वारा पराजित कर दिया गया। ये सारे लोग मिलके, कौन-कौन सारे लोग, इसको फिर से आपको मैं एक बार दिखाना चाहता हूँ। ये नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, और ये सब हार गए अंग्रेजी सेना से। भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व यहाँ से देखिए स्थापित हो गया। तो जब प्रभुत्व स्थापित होने की बात पूछी जाएगी तो आप सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध टिक करेंगे। अगर प्रारंभ की बात की जाएगी कि कब प्रारंभ हुआ तो आप टिक करेंगे प्लासी का युद्ध जो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। अंग्रेजों का कप्तान उस समय कौन था? वो हेक्टर मुनरो था। अगर बक्सर के युद्ध के समय आपसे अंग्रेजों का कप्तान पूछा जाए तो हेक्टर मुनरो को टिक करेंगे। संधि में अंग्रेजों को मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय द्वारा इलाहाबाद व कड़ा प्रदेश दिया गया, तो अंग्रेजों को ये दे दिया गया, ठीक है ना, कड़ा और इलाहाबाद का ये जो प्रदेश था, ठीक है ना। अगला है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी कब मिली? तो ये सत्रह सौ पैंसठ में मुगल सम्राट द्वारा मिली थी। सत्रह सौ पैंसठ में मुगल सम्राट के द्वारा बंगाल की दीवानी किसको मिल गई? ईस्ट इंडिया कंपनी को। एक प्रश्न और बनता है कि बक्सर का जब युद्ध हुआ उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो अभी हमने बताया था ना आपसे कि शाह आलम द्वितीय का नाम इसमें आया था ना, वो भी सम्मिलित थे इसमें। तो दिल्ली का शासक शाह आलम द्वितीय ही हुआ करता था। और ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी जो प्रदान किया था वो भी शाह आलम द्वितीय ने ही प्रदान किया था। तो बंगाल की दीवानी सत्रह सौ पैंसठ में किसने प्रदान किया? ये शाह आलम द्वितीय ने ही प्रदान किया था। अब एक जो हमने देख ही लिया है, ए, ए, वो फिर से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये वाला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है कि रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा जाता है। रॉबर्ट क्लाइव के बारे में एक प्रश्न और बनता है जिसको मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूं। वो प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा में दीवानी प्रदान किया गया, उस समय कौन गवर्नर था? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी लॉर्ड क्लाइव ही गवर्नर था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा।
बहुत ही इंपॉर्टेंट, लॉर्ड क्राउ के समय ही ये किया गया था। 1765 में सिलहट की दीवानी मिलने के बाद अंग्रेज किस जनजाति के संपर्क में आए, ये प्रश्न एक बार पूछा गया है। तो ये वो जनजाति थी खासी। खासी जनजाति के संपर्क में संपर्क में सिलहट की दीवानी मिलने के बाद में अंग्रेज आ गए, ठीक है ना। आपने खासी, जयंतिया, गारो ये पहाड़ियाँ सुनी होंगी, वहाँ पे ये रहने वाले ये लोग थे। और इन्होंने यहाँ पर क्या हुआ, क्षेत्रों से जब यहाँ पर इनके संपर्क में आएंगे तो ये डेवलपमेंट का काम करने लगेंगे, यहाँ पे रोड का निर्माण करेंगे, है ना, और बहुत सारे डेवलपमेंट के काम करेंगे जिसमें इनका लाभ होगा। तो जो खासी जनजाति थी वो उनके नेता थे उस समय तीरथ सिंह, उनके नेतृत्व में इसने विरोध किया था। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि खासी जनजाति का जो विद्रोह था उसमें नेता कौन थे, तो ये तीरथ सिंह थे, ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम कुछ युद्ध देख लेते हैं जो अक्सर पूछे जाते हैं कि कौन सा युद्ध हुआ और कौन-कौन से उसमें पार्टिसिपेट किया लोगों ने और सन उसका क्या था। एक अंबर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनचास में। सत्रह सौ उनचास के अगस्त में ये युद्ध होता है और इसमें मुजफ्फर जंग, चंदा साहब व फ्रांसीसी एक तरफ, और ये अनवरुद्दीन, मुजफ्फर जंग, चंदा साहब फ्रांसीसी की संयुक्त सेना होती है। और ये जो अंबर स्थान है वो बेल्लूर के समीप है। अनवरुद्दीन को इसमें पराजित किया जाता है, उसकी हत्या कर दी जाती है और मुजफ्फर जंग दक्कन का सूबेदार बन जाता है। दूसरा युद्ध है बांडीवास का युद्ध जो 1760 में हुआ। अंग्रेजी सेना व फ्रांसीसियों के मध्य ये युद्ध हुआ। युद्ध में जो फ्रांसीसी सेना थी वो पराजित हो गई। बांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी सेना पराजित हो गई, अंग्रेज इसमें जीते। और अंग्रेजी सेना के नेतृत्वकर्ता कौन थे, यह प्रश्न पूछा जाता है कि फ्रांसीसी सेना को जब हराया वांडीवास के युद्ध में तो नेतृत्व करता थे सर आयरकोट, और फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व काउंट डी लाली कर रहा था। तो फ्रांसीसी सेना की तरफ अगर देखा जाए तो ये लाली था और यहाँ पे आयरकोट था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला है चिलियावाला युद्ध। तो जो चिलियावाला युद्ध है ये हुआ अठारह सौ उनचास में, ठीक है ना। तो ये चिलियावाला युद्ध अंग्रेज और ये सिख सेना के बीच में हुआ था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक युद्ध है खुर्दा युद्ध सत्रह सौ पंचानवे, निजाम और मराठों के बीच में हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। कमेंट करते रहिए, जो मैं प्रश्न पूछता हूँ उसका उत्तर देते रहिए, सपोर्ट करते रहिए मुझे, है ना। साठ हज़ार लोग हैं इस परिवार में, लेकिन कितने लोग सामने आते हैं, कितने लोग पढ़ते हैं, क्या करते हैं, इससे मेरे ऊपर बड़ा इफेक्ट पड़ता है। मुझे कभी-कभी निराशा होने लगती है, ठीक है ना। व्यस्तता होना अलग बात है जब मैं क्लास नहीं दे पाता हूँ, नहीं तो कभी-कभी निराशा होती है वर्क करते समय भी कि इतने कम लोग पढ़ते हैं तो मज़ा नहीं आता है। अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा ज़रूर, लाइक करना हो करिए, नहीं तो इसको पहुंचाइए ज़रूर लोगों तक। रिवीजन आपका ये अच्छा हो रहा है, इससे आपके बड़े क्वेश्चन भी हो जाएंगे, छोटे भी। फिर मिलते हैं अगले क्लास के साथ। Thank you, thank you very much, all the best.